राधे राधे, मैं Acharya himanshu upmanyu आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं Capital TV के विशेष कार्यक्रम कालचक्र में, जहां हर हफ्ते आप सभी दर्शक मुझसे जुड़ते हैं और जानते हैं अपने आने वाले जीवन में घटित होने वाली घटनाओं के विषय में, कैसा बीतेगा आपका ये हफ्ता और क्या सावधानियां आपको सफलता दिलाएंगी और क्या गलतियां आपके लिए समस्या का कारण बनेंगी। ये सब कुछ आपको हमारे कार्यक्रम में जानने को मिलता है और इसके साथ ही आपको जानने को मिलता है उस हफ्ते में सनातन धर्म के आधार पर घटित होने वाले व्रत, तीर्थ, त्योहार इत्यादि के बारे में जो जानकारियां होती हैं उनके विषय में भी। तो आइए आरंभ करते हैं। तीन तारीख जो आज का ही दिन है, तो आज क्या है खास? आज है बहुला चौथ और चार तारीख को कल कोलिका कोकिला पंचमी, जिसे जो है कहीं कहीं भ्रात पंचमी और रक्षा पंचमी भी कहा जाता है। इसके अगले दिन पांच तारीख को हलषष्ठी है और छह तारीख को कृष्ण जन्माष्टमी है। सात तारीख को कुछ नहीं, लेकिन आठ तारीख को गोगा नवमी है। तो ये हफ्ता त्योहारों से भरा हुआ रहने वाला है। अब चलते हैं आगे और जानते हैं हमारे इस हफ्ते के राशिफल के विषय में, किसके सितारे क्या कहते हैं, किसके लिए सितारे गर्दिश में और किसके सितारे बुलंदी पर। तो मेष राशि के जातकों से आरंभ करते हैं प्रायः के भांति ही। मेष राशि के जातकों के सितारे अगर देखा जाए तो बुरी संगत को अगर वो छोड़ दे तो सितारे बुलंदी पर रहेंगे, अन्यथा समस्याओं में फंस सकते हैं। भाग्य आपका साथ देगा, पर कब? जब आप सही रास्ते पर होंगे। आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी, सब कुछ आपको प्राप्त होगा, लेकिन बुरी संगत में जाने पर आपको सबसे अधिक जो समस्या होगी वो आर्थिक तौर पर आपके लिए परेशानी का कारण बनेगी। अगली राशि हमारी जो है वृषभ राशि, उसकी चर्चा कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों को शारीरिक समस्याएं थोड़ा बहुत परेशान कर सकती हैं, जिसके कारण से आपको आर्थिक तंगी का इस हफ्ते में सामना करना पड़ सकता है। रुपया पैसा आपकी राशि के जातकों के लिए इस हफ्ते परेशानी का सबब बना रहेगा। इसके साथ ही कई व्यापार में निवेश भी आपके लिए समस्या का कारण होगा। भाग्य आपका साथ देगा, पर कब तक? अगर आपने परिश्रम छोड़ रखा है तो भाग्य भी अधिक दिन आपका साथ नहीं देगा। अगली राशि मिथुन की ओर बढ़ चलते हैं, जानते हैं क्या कहते हैं मिथुन राशि के जातकों के सितारे। मिथुन राशि के जातकों के सितारे इस हफ्ते बहुत बुलंदी पर हैं, क्योंकि पैसा वैसा तो खर्च करेंगे, लेकिन इस पैसे का परिणाम अच्छा प्राप्त होगा। जीवन में सुख का संचार होगा, परिवार आपका खुश होगा, आपका भाग्य जागृत अवस्था में सबसे रहने वाला है, जिससे आपकी राशि के जातकों के जीवन में बहुत सारी सफलताएं मिलने के योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में आपकी राशि के जातकों को चाहिए कि आप इस हफ्ते कोई भी काम करें, सावधानी से करें, पूर्ण निष्ठा और समर्पण के साथ करें, निश्चित ही आपके लिए अच्छे परिणाम प्राप्त होने के संयोग बन रहे हैं। अगली राशि हमारी जो है कर्क राशि, उनकी बात कर लेते हैं।
कर्क राशि के जातकों को इस हफ्ते कुछ नुकसान जरूर होगा, पर वो नुकसान कहीं ना कहीं हफ्ते की शुरुआत में भरपाई होगी, लेकिन नुकसान के जो लक्षण हैं वो हफ्ते के तीसरे चौथे दिन ही देखने को मिलेंगे, आधा हफ्ता बीतने के बाद लगभग। और ये नुकसान आपके लिए परस्पर काफी हद तक कष्टकारी रह सकता है। धन भी आपकी राशि के जातकों के लिए समस्या का कारण बन सकता है, पर कार्य क्षेत्र में आपकी राशि के जातक इस हफ्ते सफलता पाने वाले हैं। परिवार में जो विवाद चल रहे थे उनको सुलझाने में भी इस हफ्ते आप सफल होंगे और आपके आसपास का वातावरण शांति और सौहार्दपूर्ण रहने वाला है। अगली राशि जो हमारी है सिंह, उनकी चर्चा करते हैं। सिंह राशि के जातकों को जिस क्षेत्र में वो काम कर रहे हैं, जहां ऑफिस में है या कहीं दुकान है, कोई व्यापार है, तो वहां उनके लिए समय थोड़ा सा कष्टकारी हो सकता है। या अपना भी व्यापार है तो भी इस हफ्ते आपके लिए थोड़ी समस्याएं बनी रहेंगी। हाँ, कार्य क्षेत्र में सफलताएं तो मिलेंगी, मैं ये नहीं कहूंगा कि एकदम से समस्याएं आ जाएंगी। हाँ, सफलताएं मिलेंगी, पर सफलताएं सीमित होंगी, समस्याएं अधिक होंगी। शारीरिक तौर पर भी परेशानियां इस हफ्ते आपको परेशान करेंगी, पर परिवार का सहयोग इस हफ्ते आपकी राशि के जातकों के साथ बना रहने वाला है, जिससे आपके लिए समस्याएं कुछ हद तक कम होंगी। आइए बात कर लेते हैं कन्या राशि के जातकों के विषय में। कन्या राशि के जातकों को इस हफ्ते चाहिए कि आर्थिक तौर पर कहीं निवेश ना करें, क्योंकि निवेश करना आपकी राशि के जातकों के लिए इतना कष्टकारी हो सकता है कि आपका पूरा पैसा डूब सकता है। साथ ही शेयर मार्केट से भी इस हफ्ते आपकी राशि के जातकों को दूर रहना चाहिए, वहां भी आपके साथ कोई अनहोनी घटना घट सकती है। व्यापार रोजगार में परिश्रम करिए, वहां सफलता मिल जाएगी। शारीरिक तौर पर भी कुछ चुनौतियां इस हफ्ते आपकी राशि के जातकों के लिए बनी रहने वाली हैं। आइए अब जानते हैं तुला राशि के जातकों के विषय में। तुला राशि के हमारे जो जातक हैं, इस हफ्ते कुछ समस्याओं में आपकी राशि के जातक फंसे रहेंगे, पर हफ्ते के आरंभ में कुछ खुशियां मिलेंगी जो हफ्ते को बिताने में आपकी मदद करेंगी। वैसे देखा जाए तो यह हफ्ता आपके लिए शारीरिक और सामाजिक समस्याओं को लेकर आने वाला है। दुर्घटना इत्यादि का भी डर इस हफ्ते आपकी राशि के जातकों के साथ बना रहने वाला है। समस्याएं कई तरफ से आ सकती हैं, तो सावधान आपको अधिक से अधिक रहना चाहिए। आगे बढ़ चलते हैं, बात करते हैं वृश्चिक राशि के विषय में। वृश्चिक राशि के हमारे जो जातक हैं, इस हफ्ते उनको भोग विलास से जुड़ी हुई जो चीजें हैं वो आसानी से प्राप्त हो जाएंगी। जीवन उनकी राशि के जातकों का ठीक बीतेगा, पर दुर्घटना के प्रति आपको हफ्ते के अंत में सावधान रहना चाहिए, क्योंकि हफ्ते का अंत आपकी राशि के जातकों के लिए समस्याओं के साथ हो सकता है। किसी अनहोनी घटना का शिकार आपकी राशि के जातक हो सकते हैं। बाकी जीवन में सुख बना रहेगा और शारीरिक समस्याओं में भी सुधार आने वाला है। अगली राशि धनु की ओर बढ़ चलते हैं।
धनु राशि के हमारे जो जातक हैं, पाप उनकी बुद्धि में परेशानी का कारण बनेगा, कई तरीके की समस्याओं का सृजन करेगा ये पाप। शारीरिक तौर पर भी चीजें थोड़ी उतार चढ़ाव से भरी हुई रहने वाली हैं। परिवार के साथ अच्छा समय बीत सकता है। तो आपकी राशि के जातकों के लिए कुल मिलाकर देखा जाए तो दिन सामान्य सा ही व्यतीत होने वाला है। अब बात करते हैं अगली राशि मकर राशि के विषय में। मकर राशि के जातकों के लिए यह हफ्ता थोड़ा चुनौती भरा रहने वाला है। शारीरिक समस्याओं में उतार चढ़ाव होगा, साथ ही मन में डर बना रहेगा। शारीरिक तौर पर इतनी परेशानियां, दर्द, तकलीफ इत्यादि का सामना आपको करना पड़ सकता है कि आपका मन भी भयभीत हो जाए। पर चिंतित ना हो, अगर समस्या आई है तो उसका समाधान भी आज नहीं तो कल आपके पास जरूर आएगा। अब अगली राशि जो हमारी है कुंभ, उनकी बात कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों को सामाजिक तौर पर प्रतिष्ठा मिलने वाली है, पर यात्रा करने पर आपकी राशि के जातकों को सावधान रहना चाहिए। यात्रा से आपको शारीरिक समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं और उन शारीरिक समस्याओं के साथ ही मन में डर भी आपकी राशि के जातकों को परेशान करेगा। बस सामाजिक प्रतिष्ठा में आपकी बढ़ोतरी भी होने वाली है। अंतिम राशि मीन के विषय में चर्चा करते हैं। मीन राशि के जातकों को आर्थिक तौर पर इस हफ्ते निर्णय लेने से बचना चाहिए, क्योंकि मन का डर आपकी राशि से गल-, गलत जगह निवेश करवा सकता है। इस निवेश के कारण आपकी राशि के जातकों को बड़े नुकसान का सामना करना पड़ सकता है और आपके शत्रुओं पर इस हफ्ते आपको विजय मिलेगी, जिससे आपकी राशि के जातकों का यह हफ्ता बहुत अच्छा व्यतीत होने वाला है। तो ये था हमारा इस हफ्ते का राशिफल। अगर आप हमारे कार्यक्रम को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगले हफ्ते इसी समय आप सभी से पुनः मुलाकात होगी। राधे राधे।